नमस्कार, मैं हूं आदित्य कुमार और आप देख रहे हैं nook post. Sushant Singh Rajput का पूरा मामला cbi के हाथ में जाने के बाद से ही Siddharth Pithani की होशियारी गर्त में चली गई है। जी हां दोस्तों, मैं आपको इस video में सबसे बड़ा खुलासा करने वाला हूं कि किस तरीके से Siddharth Pithani ने Sushant Singh Rajput की हत्या के बाद तमाम वो सबूत मिटाए जिससे कि कातिल पकड़े जा सकते थे। जी हां, पूरा video मैं दिखाऊंगा क्योंकि ये video लीक हुआ है और हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से Siddharth Pithani के काले कारनामे अब cbi के जरिए सामने आ रहे हैं। दोस्तों, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूं, अगर किसी किराए के घर में आपके दोस्त किसी कारण से मर जाते हैं तो क्या आप उस घर में रहेंगे? तुरंत उस घर को छोड़ेंगे? लेकिन Siddharth Pithani Sushant Singh Rajput के मौत के 20 दिन बाद तक वो वहीं पर था, यानी कि 20 दिनों तक सुशांत के मौत से जुड़े सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई और उसमें Siddharth Pithani का सबसे बड़ा हाथ है। जी हां, जिस तरीके से Sushant Singh Rajput की मौत के बाद उनके ही दोस्त Siddharth Pithani पर यह आरोप लग रहे हैं कि उसने एम्बुलेंस वालों के साथ भी सेटिंग की, कापुर अस्पताल के साथ तो सेटिंग की ही, उसके बाद उस मकान के मालिक के साथ भी एक बड़ी सेटिंग कर डाली। बताया यह जा रहा है कि Sushant Singh Rajput की हत्या के बाद उस घर में फिंगरप्रिंट मौजूद थे। जो हत्यारे थे उनके फिंगरप्रिंट दीवारों पर थे, फर्श पर थे, बेड पर थे, लेकिन सुशांत की मौत के बाद ये सब कुछ बदल दिया गया। जी हां, अगर कहीं पर घटना घटती है उसके बाद उस जगह को यूं ही छोड़ दिया जाता है ताकि जांच में सहयोग मिल सके, लेकिन मुंबई पुलिस की मिली भगत और Siddharth Pithani के सहयोग से पूरे सबूत को ही मिटा दिया गया। मैं आपको बता दूं कि सुशांत की मौत जिस कमरे में हुई थी उनके दीवार को पेंट कर दिया गया। जी हां, सबूत को छुपाया गया, फिंगरप्रिंट को खत्म कर दिया गया, वहां के बेड को भी चेंज किया गया है, वहां के सामान को भी चेंज किया गया है, यानी कि पूरी प्लानिंग के तहत सुशांत के हत्यारों को बचाने की कोशिश की गई है। और हो सकता है कि इस पूरे मामले में मकान मालिक का भी हाथ हो, Siddharth Pithani का तो हाथ है ही और मुंबई पुलिस का भी इस पूरे मामले में सबसे बड़ा सहयोग है। जी हां, यानी कि तय है कि Siddharth Pithani का एक के बाद एक झूठ पूरी दुनिया के सामने आ रहा है। वो जितने भी बातें cbi को बता रहा है या फिर उनसे जुड़े लोगों को बता रहा है, सबके सब झूठे साबित हो रहे हैं। नीरज जो कि Sushant Singh Rajput के कुक थे, उनके बयान से सिद्धार्थ का बयान नहीं मिल रहा है।
तेरह तारीख की रात को लाइटें ऑफ हुई थी। अगर लाइटें ऑफ हुई थी तो Sushant Singh Rajput उनके पास कैसे आए थे उनसे मिलने, यह भी बड़ा सवाल है। लेकिन सिद्धार्थ का कहना है कि सुशांत उनके पास आए थे। सारा सर झूठ, सारी बातें झूठ, झूठ गढ़ने की कोशिश और सबूत मिटाने की सबसे बड़ी कोशिश मुंबई पुलिस से मिलकर, मकान मालिक से मिलकर और तमाम जितने भी करेक्टर हैं सुशांत से जुड़े हुए, चाहे वो Rhea Chakraborty ही क्यों ना हो, उनके साथ मिलकर भी सबूत को मिटाने की कोशिश हो रही है। दोस्तों, आप इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि Sushant Singh Rajput के पक्ष में जो हम खबर चला रहे हैं, उनके लिए जो लड़ाइयां लड़ रहे हैं, उसमें हमारी मदद हो सके। इस video को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी चैनल पर Sushant Singh Rajput का असली कातिल सबसे पहले बेनकाब होगा। नमस्कार।